आले कृष्णा कृष्णा आले कृष्णा कृष्णा देख लिया इन देवताम पर उश्वास करने का परिणाम मैंने पहले ही कहा था इस चलिए इसे साउधान रो हो मैंने कभी सूचा भी नहीं था कि ये विश्णू मुझसे इच्छा मृत्यू का वर्दान मांग सकता है हमने आपको पहले भी कहा था इवल देव ही अपने वचनों का पालन कर सकते हैं कोई भी द्यत्य नहीं देखा ना आपने वर्दान मांगते ही इस तुकार बालतों की भाकी हट करने लगे नहीं हम यह सित्य कर देंगे इद्यते भी अपने वचन पूर्ण करना जानते हैं इसलिए हम तुम्हें अपने इच्छा मृत्यू का वर्दान देते हैं यह क्या कह रहे हो का नहां देट्यों ने तुम्हारी बात मान ली मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा हाँ दाओ यदि उन्होंने मुझे ऐसा वचन नहीं दिया होता तो वो दोनों कभी ये नहीं होने देते किन्तु उनके सामने इसके सिवा कोई और मार्ग भी नहीं था अच्छा तो फिर मधू और कैटब का वद कैसे किया बताओ नकाना क्या हुआ फिर कि तुम ने हमसे छल से इच्छा मृत्यू का बर्दान तो मांग लिया किन्तु हमारी एक अंतिम इच्छा है और हमारी इच्छा यह है कि हम यहां नहीं मरना चाहते हैं हम अपने मृत्यू आकाश में चाहते हैं हुआ हुआ है हुआ हुआ है झाल झाल हम पराजित नहीं हुए विष्णू हम तेरे हिक्षडी अंत्र के कुछ अक्रम में फसे हैं अन्येथा तुम अधुकेटव को परास्त नहीं कर सकता झाल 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 हरको ते वस्यभी मही तत्सवितुल परेनियं शत्रुण में अना हनाईदी अना हनाईदी झाल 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 प्रभू की जय हो प्रभू की जय हो उत्तम अति उत्तम आपने संसार को मदुकेटव के भैसे मुक्त किया है मदुकेटव का दलन कर आज से आप मदुसूदन और केटव जीत के नाम से संसार में प्रसिद्ध होंगे अच्छा तो इसलिए तुम्हें मदुसूदन और केटव जी भी कहा जाता है ये भूता सुर्भ भूता सुर्भी इन्हीं दोनों के वन्शज है हाँ दाओ और यदि उन दोनों पर भी माता भगवती के दिये हुए वर्दान का प्रभाव है तो उन्हें पराजित करना असंभव है तो हम उन्हें कैसे रोकेंगे कानहा पता नहीं दाओ किम तु अभी हमें घर चलना चाहिए चलो घर चलें कोई ना कोई योजना तो बनाने पड़ेगी देखो बच्चो सकते सकते का काना का लो आग या माखन चोर स्पाहस तो देखो जरा अभी भी हाथ में माखन के मट की लिए आ रहा है क्या हुआ ये सोदा मौन क्यों हो या अभी यही कहोगी कि तुम्हारे लल्ला ने माखन नहीं चुराया क्या हुआ मैया अब हमने क्या किया पूरे गाओं का माखन खा गया तू अब उससे क्या किया हमने मैया हमने माखन नहीं चुराया अच्छा तो तुम दोनों ने माखन नहीं चुराया तो थर ये माखन कहां से आया बोलो ये मट की तो हमने चुराया है देखो देखो इतने साहस के साथ अपने छोड़ी स्विकार कर रहा है ये किन्तु हमने ये माखन गाउं से नहीं चुराया मैया ये तो हमने बस अब उमारा कोई जोट मेरे सामने चलने वाला नहीं है मैया हम सत्य कह रहे हैं हमारी बात कहने का एक अफसर तो दीजिए हम बता देंगे कि सत्य क्या है नहीं का न अब आप सा तुम्हा रास्ता चीह जोट सुनने का नहीं है बलकि तुम्हें दंडित करने का है ये शोदा, एक बार लल्ला की बात सुनतो ले क्या पता वो सत्य बोल रहा हो हाँ मैया वो तो ताकि आप इन्हें नहीं जानती, यह बहुत शरालती ही यशोदा, इन्हें एक अफसर तो दे, तुम मुझे माता मानती है ना, मेरी बात नहीं मानेगी छीपिक आपि, सिर्फ आपकी कहने पर भ्यान सुन लेका ना, अगर तु स्वैम को निदोर सिद्ध नहीं कर पाया तो तुझे समस्त गोकुल का मांकन तयार करना होगा ठीक है मैया, चलो दाओ हमने तो मांकन चुराया नहीं दाओ फिर कौन है जिसने गोकुल वासियों का मांकन चुरा लिया कितना स्वादिष्ट मांकन है ये ये क्या हो रहा है यक्ष स्वामी, मैं उगलिया चाट रहा हूँ मैं आपके लिए मांकन लेने गया था सोचा उसी में से थोड़ा सा चकलू मांकन चकते ही मेरी भूग इतनी जागरित हुई, इतनी जागरित हुई कि मैं सारा मांकन खा गया स्वामी, आपके गाउं का मांकन बहुते स्वादिष्ट था वाह, मैंने ऐसा मांकन आज तक कभी नहीं खाया ये देखिए मैंने सारा मांकन स्वाप कर दिया है अब किसी को कुछ पता नहीं चलेगा ये देखिए काना, गोकुलवासी एक ही माखन चोड से व्यथित थे अब दो-दो माखन चोड हो गए अब क्या होगा काना ये नगारा कहां बच रहा है काना, चलो चल कर देख्टे है सुनो, सुनो, सुनो समस्त गोकुलवासी सुनो मैं आप सब को एक सूचना देने आया हूँ हमारे गोकुल पर अत्यंत जटिल समस्य आ गई है यदि उसका निवारन नहीं हुआ तो हम सब का विनाश सुनिश्चित है क्या हुआ भाई, आप इतने घवराय हुए क्यों हो क्या कहना चाहते हो, साफ साफ बोलो हुआ यू नंदराज, मैं और मेरे पती वन में लकडिया काटने गए थे और अचानक वहां दो असूर आ गए उन्होंने अपना नाम भूतासुर और भैभूतासुर बताया उन दोनों गुस्ट वाक्षसों ने बहुत व्यातना दी त्रताडित के अनंदराज और उन्होंने उमसे कहा कि यदि हम ये संदेशा गोकलवासियों को नहीं देंगे तो वो हमें तो वो हमें मार देंगे क्या संदेश दिया है उन्होंने गोखुल के लिए बताओ उन्होंने का है नम्राज गोखुल वास्तियों को काना को उन्हें सोपना होगा कि अन्हें तो गोखुल का कोई भी प्राणी जीवित नहीं बचेगा तुम क्या किरी हो बहन? मैं अपने पुत्रों को भला हून असुरों को कैसी सौप सकती हो उन असुरों से मेरे पुत्रगा कैसा बहन? वो मैं नहीं जानती बहन बस इतना कह सकती हूं, कि वो बहुत ही भयाने कसुर हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं, उन्होंने स्पास शब्दों में कहा हैं, ये दिकल भोर तक काना को नीली पहाड़े के पीछे नहीं छोड़ा, तो इस का दन पूरे गोकुल को भगतना पड़ेगा, क्या, काना को उन राक्षसों को सौपना होगा? नहीं, हम इस छोटे से बालक को कुंदुष्टों को रही दे सकते, और यदि हमने उन्हें कृष्णा को नहीं सौपा, तो वो गोकुल को नश्ट कर देंगे, नहीं, मैं अपनों पुत्र को कहीं नहीं भेजूंगे, मेरा पुत नंद्राज, मैंने उन भभूता सूर और भूता सूर के विशह में बहुत कुस सुना है, बड़े हिक्रूर देते हैं वो, उन्हें भले बुरे से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ इंसान को कच्छा चवा जाते हैं वो, अब आप भी देख लीचे, आपको अपना पुत्र कृष का सामना किया है, उसी प्रकार से इस संकट का भी सामना करेंगे, और हरी ने चाहा, तो शीक ही इस संकट का भी समाधान होगा, और हाँ, जाकर उन असुरों से कह दो, मैं उनसे नहीं डरती, मेरे दला कहीं नहीं जाएगा, अरे यशोदा, तुम एक मा होने के साथ साथ, गो पुत्र प्रेम दिखा कर, पूरे गोकुल वासियों को विश्लित करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है, इस बालब के लिए पूरे गाहों के बली दे दे, हरे, मैं तो कहती हूँ, हमें कृष्णा को, उन असुरों को सौप देना चाहिए, नहीं, कहीं नहीं जाएगा मेरा का यही रहेगा मेरे साथ, मेरा लला कहीं नहीं जाने वाला क्या किया जाए, कुछ समझ नहीं आ रहा काका काकी, मैंने आपकी सारी बाते सुन ली है मैया, मुझे जंगल में जाने की आग्या दे दो ना कैसी बात कर रहा पुत्र, तुझे नहीं पता, इन तो मुझे तो पता है मैं तुझे जान बुझकर, यह प्राण संकट में कैसे डाल सकती हूँ, कैसे डालो और आप लोग चुप क्यों है, मेरी बाती, क्या आप काना को अपना पुत्र नहीं मनते, क्या आप लोग काना से प्रेम नहीं करते, तो मेरे आप लोग शान क्यों है, तुझ बोस्ते क्यों नहीं, आप लोग काना को कैसे मिर सकते हैं, तुझ बोलिये, बोलिये कोई, देख लो भाईयो, यह है हमारे ग्राम प्रमुक के धरम पत्नी नंदरानी, इस ग्राम प्रमुक के धरम पत्नी, जो ग्राम प्रमुक कहता है, कि पूरा का पूरा गोकुल उसका परिवार है, अब देख इनकी कथनी और करनी में कितना अंतर है देख लो अपने पुत्र कृष्णा के लिए पूरे गोकुल का नाश करने पे तुली है ये नंदरानी अरे तुम्हें लज्जा नहीं आती एक छोटे से बालक को मृत्यू के मुख में डाल रहे हो तुम सब मिलके उस असूर का सामना करो तो असूर क्या बड़ी से बड़ी समस्या समाप्त हो सकती है और तुम हो कि एक बालक को अपना कवश बना रहे हो अरे गाउवालो तुम्हें अपने पे भरोसा नहीं रहा यदि साहस और एकता है तो तुम्हारा कोई कुछ नहीं बिगार सकता अरे तुम हो कौन जो बीस में बोले जा रहे हो अरे कौन है ये धानुपती बड़ो के आदर करना तो तुम्हें आता ही नहीं ये बूरी काफिर हमारी अतिती है कम से कम इनसे सम्मान पुर्वक तो बात कर लो ये जो भी कह रही है सब्दे तो कह रही है इसमें आसकते क्या है मैं इस गाउव की नहीं हो किन्तो इस बालग पे अत्याचार होते नहीं देख सकती और समस्या का सामना करने से समस्या समाप्थ होती है यदि तुम काना का उन असरों के पास भेज भी दो तो क्या विश्वास कि वो असर दुबारा किसी बालग की मांग नहीं करेंगे सोचो तब तुम सब क्या करोगे हाँ हम इतने स्वार्थी नहीं हो सकते अरे उन दुष्टों को काना को नहीं सौप सकते अखरी अभी तो हमारे बालग जैसा ही है यह बुडिया कहां से आपने पहले क्रिश्णा कम था क्यां महाराश यह समय वायाम करने का नहीं है सतर्क रहने का समय है गया थे तुम्हें गोकुलवासियों ने क्रिश्णा को हमें सौंपने से मना कर दिया है लग जानी चाहिए तुम्हें उसका इतना दुस्तास कदापी वो यह नहीं जानता महाराश कि हम महाप्रतापी असुर मधू और केटव के वन्शज हैं हम भे उन्हें के समान शक्तिशाली और महान है वो बालक हमसे जल से कभी नहीं जीत सकता हम अपने बल से उसको परास्त कर देंगे यह आम तो बड़ा ही स्वादिश्ट है अच्छा तो यहां आनंद पूर्वक आम खाय जा रहे हैं और वहां मैं और कानहा इसके लिए चिंतित है मुर्क तुम्हें पुतला बनकर रहना है समझे यदि मैया ने तुम्हें इस प्रकार आम खाते हुए देख लिया तो बड़ी क्रोधित होंगी वो बड़े भाया आप तो मुझे पर ऐसे ही क्रोधित हो रहे हैं अब भला आप बताईए कि अगर किसी को भूक लगी हो तो क्या वो भूका रहेगा स्वामी समझाईए न अपने भाता को यह मुझे खाने से रोग रहे हैं हाँ कानहा कहा हो तुम जल्दी चलो चुप चाप यहां से निकल जाते हैं हाँ हाँ स्वामी चलो चलो अरे धनू काका कहा चले इसारे के सारे गोकुल वासी उस किर्ष्णा के लिए मरने को तयार हैं किन्तु मैं अपनी जान क्यूं दूं एसलिया दूं जिसको अपनी जान देने दे मेरी बला से क्या किन्तु मैं अपनी जान नहीं दूंगा क्या पता उन असुरों का एक आदवार मेरे उपर ही लग जा जब गोकुल का सर्वनाश हो चुका होगा स्वामी, बहुती विशित्र किसम का प्रानी है ये गाव छोड़कर भाग रहा है ये तो यक्ष, ये हमारे धनो काका है ये कहां जाएंगे गाव छोड़कर क्या हो बिटा, रुक क्यों गए? बिटा, शेगर चलो, तुम्हें ग्यात नहीं है गोकुल के ऊपर एक भारी संकट आने वाला है शेगर करो, चलो, चलो चलो, परे, पीछे क्यों घूम रहा हो? है, क्या हुआ? तुम उस भभूतासुर और भूतासुर के बारे में जानते नहीं हो, वो हमारे प्राण ले लेंगे शेगर करो चलो, चलो, चलो बाली क्रिशना, क्रिशना, बाली क्रिशना, क्रिशना में काईवन क्या हो गया है दुश्ता, मती मारी गे दुमारी काना बैल तो रोक गए पर धनू काका फिर भी चले गए नहीं दाओ काका गाओ छोड़कर नहीं जाएंगे तुम तो जानते हो ना उन्हें गाओ कितना प्यारा है चलिए अब हम भी जाते हैं आज उस बालक का अंतिन दिन है आज हम उस बालक को छोड़ेंगे नहीं वो क्या समझता है अपने अपको वो हमें साधारा नसुर समझने की भूल कर रहा है विंदू आज हम उसे पता देंगे कि हम कोई साधारा नसुर नहीं बदू केटप के वंशेज हैं उसे उसके अंतिव शड़ों में आज हमारी शक्ति का अनुमन हो ही जाएगा उसे शायद ये पता नहीं है कि हमें हमारे सिवा कोई और हानी नहीं पहुचा सकता और भला हम सुयम को हानी क्यों पहुचाएंगे चलो अब या था शेग्र गोकुल पहुचकर उस बालक के दुर्दशा करते हैं हम यहां क्यों आये है कानहा हमारे सकह तो वहां गोकुल नदी के किनारे हमारी प्रतीक्षा कर रहे होंगे अब भूल गए दाओ धनु काका ने क्या कहा था भूतासोर और भभूतासोर हमें मारने की योजना बना रहे हैं और मुझे पूरा विश्वास है वो वहीं पहुत जाएंगे जहां हम होंगे इसी लिए दाओ हम यहां गोकुल से दूर निकल आए हैं जिससे गोकुल वासियों और हमारी मित्रमंडली को वो दुष्ट किसी प्रकार की हानी ना पहुचा पाए काना काना दाओ तुम यहां हो और हम सब वहां नदी के किनारे तुमारे प्रदीक्षा कर रहे थे वो रहा कृष्णा तुम जाकर उस कृष्णा को समालो मैं जाकर गोकुल वासियों का अंत करके आता हूं उन गोकुल वासियों को भी धंडित करना अवश्यक है क्योंकि उन गोकुल वासियों ने भी हमारे आदेश का पालन नहीं किया था आज हम उसक्रिष्णा और उसके गाओं की वह दुर्दर्शा करेंगे कि बविश्च में कोई और आमारी और आख नहीं उठा पाएगा मित्रो तुम सब यहां से जाओ मैं कुछ समय में तुम्हें वहीं गोकुल में नदी किनारे मिलूंगा नहीं नहीं काना हम कहीं नहीं जाएंगे तुम हमें ब्रमित कर रहे हो तुम अकेले ही अपनी इच्छा यक्ष्टे पूर्ण करवाना चाहते हो हमें भी अपनी मनोकामना यक्ष्टे पूर्ण करवानी है कि इतनी बार समझाओं कि मैं मात्र अपने स्वामी की मनोकामना पूर्ण करूंगा तुम लोगों की नहीं काना काना यक्ष देख क्या रहे हो उस दुष्ट को रोकने का प्रयत न करो एराक्षस एराक्षस बचाओ गोखल में राक्षसा क्या बचाओ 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 ुष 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 बच्चॉ ुष तुम ने उस बालक कृष्णा को मुझे नहीं सौपा, अब मैं तुम सब को मार दूंगा याशोदा, यह तो वही भैनक राक्षेस है, जिसने हमको कुलवासयों को तुलाउती दी थी भाईों, हम सब को मिलकर इसका सामना करना होगा, कृष्णा हम सब का बालक है, हम कृष्णा को कुछ नहीं होने देंगे, हम इस दुष्ण को मारेंगे, मार डालेंगे इसको, मार डालेंगे नहीं दुस्त, तु हमारा कुछ नहीं बिगाड सकता, अगर तुझे अपने प्राण प्राण प्यारे हैं, तो तु गोपुल से चला जा दुस्त, मेरे स्वामी को छोड़ दर भबूता सुर मुझे छोड़ दो, नहीं तो तुमारे इस दुस्त साहस का परिणाब, तुम्हें बुगतना होगा अच्छा, तो तुझे अब भी अपनी मिर्तियू का भय नहीं है, उल्टा तु मुझे ही मिर्तियू का भय दिखा रहा है, मुर्ख तो ठीक है, यदि तुम्हारी यही इच्छा है, तो मुझे जहां चाहो ले चलो वामीर, मेरा रहू चिंता मत करिये स्वामी, मेरे होते हुए आपको कोई हानी नहीं पहुचा सकता दोस्ट, रोग जा यही, अन्नेता छोड़ूँगा नहीं तुझे अच्छा, तो तेरे जूटे अभिवान का ये कारण है किन्तु ये साधरन यक्ष, मेरे कुछ नहीं बिगार सकता ये यहां तेरी रक्षा करने आया था ना, किन्तु आज, तेरे साथ साथ ये भी मारा जाएगा क्योंकि ये साधरन यक्ष, मेरा सामना नहीं कर सकता क्रिश्ना, तु जानता नहीं है मैं कौन हो जानता हूँ तुम कौन हो तुम मधू केटब के वन्शजो ना स्वामी इसे मारने की युक्ती है मेरे पास चलिए तूरे देव की और चलिए तूरे देव के ताफ से ये स्वाइम भस भूजाएगा इसकी मृत्यू तो नहीं होगी किन्तु जब तक इसकी मृत्यू का हम उपाए नहीं निकालेंगे जब तक इसे तूरे देव के ताफ में तरपने के लिए छोड़ देते हैं क्या हुआ क्रिश्णा तू कहां भागे जा रहा है क्या भाइबीत हो गया तुम उस्टाए किन्तु आप में तेरा पीछा नहीं छोड़ूगा क्रिश्णा काना कहीं दिखाई नहीं दे रहा हमें गुकुल में जाके सबको बता देना चाहिए काना के चिन्ता मत करो वो शीगरी लोट आएगा तुम गांवालों का इतना सास कि मेरे समक्ष खड़े होकर मुझे ही चुनोती दे रहे हो तुमने उस क्रिश्णा को मुझे नहीं सौफ कर यहां आने पर विवश्च किया है और तुम सब में से कोई नहीं बचेगा मैं सब को मार दूँगा पुला पुला है करलee पुला है सय पुला है पुला है पुला तुम तब को रेक्चात्री सान पचले जाओ चलिए चलिए इस दुष्ट राक्षास के आतंग का सामना करना हमारे बस की बात नहीं आओ मेरे सामने आकर दिखाओ क्यों क्या हुआ अब कहा गया तुम सब का वो सास पेशन यह सब क्या हो रहा है नहीं है सुध्य… मैं अपने गोकूलवाइ़ों के साथ festive ऐसा नहीं होने दूँगा नहीं दूश्ट तु मेरे गोकूलवाइ़ों को नहीं मार सके व channel तू जिस स्कान्या को ढूंड रहा है मैं उसका पिता हूँ तुझे जो भी यातना देनी है मुझे ही यातना दे पेरे कोकुलबाजने को कुछ भच कर मैं तुझे विंती करता हूँ हारे हारे है हारे, हारे लंगरे दुष्ट तुझ इस बालो कं़ाने आए अस वह सो क्यों जी माहता हूँ ये शोधा, तुम्हे यहांसे जाओ ये शोधा, जाओ यहांसे नहीं आरे, मैं आपको छोड़के नहीं जाओंगी मैं आस तू, सबसे पहले मेरे हाथों ही मारा जाएगा नहीं दूश, ये तेरा भ्रम है तू हम गोकुलवासियों का बाल भी बाका नहीं कर सकता हमारे साथ हमारी सेवी माता है सेवी माता है हमारी रक्षा की रक्षा कीजे माता मेरे ये झासा सवारा की इंवा सैवी माताना नहीं के ऐएगा आस प्रिश Wednesday Life कर दो कर दो कर दो कर दो